चलिए अब स्टार्ट करते हैं कॉम्बिनेशनल सर्किट। कौन सा सर्किट? कॉम्बिनेशनल। तो, तो बेसिकली आप digital electronics में दो टाइप के सर्किट्स पढ़ते हो, एक होता है कॉम्बिनेशनल सर्किट और दूसरा होता है आपका सीक्वेंशियल सर्किट। कॉम्बिनेशनल और सीक्वेंशियल दोनों को ही हम पढ़ेंगे। पहले स्टार्टिंग करते हैं कॉम्बिनेशनल से। तो कॉम्बिनेशनल सर्किट में क्या होगा, जो हमारे inputs होंगे उन्हीं के बेसिस पे आपका आउटपुट आ रहा होगा और हम उनको बना रहे होंगे AND Gate, OR Gate और NOT Gate के बेसिस पे। कहने का मतलब ये है कि हम gates का कॉम्बिनेशन करके सर्किट तो बना रहे होंगे, लेकिन उसका आउटपुट सिर्फ और सिर्फ इनपुट पर डिपेंड कर रहा होगा। लेकिन सीक्वेंशियल सर्किट्स में क्या होता है कि जो आउटपुट होता है वो उसके प्रीवियस आउटपुट पर भी डिपेंड करता है। तो यही दोनों बेसिक डिफरेंस है। तो जब हम कॉम्बिनेशनल सर्किट पढ़ेंगे, सबसे पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट है और इसका आपने एक्सपेरिमेंट भी किया होगा, वो है हमारा हाफ एडर। कौन सा? हाफ एडर सर्किट। ठीक है, सर्किट को शॉर्ट में सीकेटी लिख देते हैं ताकि टाइम थोड़ा सेव हो जाए। अब देखो ध्यान से, हाफ एडर और फुल एडर ये दो पढ़ेंगे, उसके बाद में हाफ सबट्रैक्टर पढ़ेंगे और हाफ के बाद में फुल सबट्रैक्टर पढ़ेंगे। ये पूरा कहानी हमारी चलेगी पूरी कॉम्बिनेशन सर्किट में। और अगर टाइम बच गया तो कुछ और कॉम्बिनेशन सर्किट है उनको भी हम डिस्कस कर लेंगे। अभी देखो हाफ एडर सर्किट होता क्या है। बेसिकली आपने देखा होगा, अगर आपने एमएससी में एक्सपेरिमेंट किया तो उसका एक्सपेरिमेंट भी आपके लैब में होता है। आप क्या करते हो, आपके पास दो बिट्स होती हैं, सपोज करो दो बिट्स कौन कौन सी हैं, एक मान लो ए है और दूसरा है बी। तो आप मान लो इसको ऐड करना चाहते हो तो इसके कॉम्बिनेशंस क्या क्या हो सकते हैं, zero zero one one, zero one zero one. ठीक है, अब देखो थोड़ी देर के लिए दिमाग से निकाल दो बूलियन अलजेब्रा को। ठीक है, बाइनरी का कुछ सिस्टम नहीं है। अब आप जो पढ़ रहे हो वो है बेसिक मैथमेटिक्स, बिल्कुल बेसिक मैथमेटिक्स, और जो मैथमेटिक्स में होता है वही यहाँ होगा। तो जब मैं इसको ऐड करूंगा यानी कि सम करना चाहूँ तो सम को मैं लिखूंगा क्या, ए प्लस बी। ऑब्वियसली बात है ए प्लस बी करना है। ठीक है, तो सम का मतलब है ए प्लस बी। तो मेरा जो फंक्शन आएगा वो ए प्लस बी थोड़ा डिफरेंट आएगा। कैसे डिफरेंट आएगा उसको समझते हैं। तो हम एक्चुअली सम कर रहे हैं। अब देखो जीरो प्लस जीरो जब आप करोगे तो ऑब्वियसली आपको क्या मिलेगा, जीरो। जीरो प्लस वन करोगे तो आपको मिलेगा वन, वन प्लस जीरो करोगे तब भी आपको क्या मिलेगा, वन। और जब आप वन प्लस वन करोगे, क्या करोगे, वन प्लस वन, तो आपको मैंने बताया था जब हम gates की बात कर रहे थे, gates में ऐड कर रहे थे, तो गेट में क्या हो रहा था भाई, आपने हाई में और हाई ऐड किया, ये बात थी गेट की, तो आपको हाई मिल रहा था।
ठीक है, कवर हो रहा है, हाँ ठीक है, हाँ तो हाई में हाई ऐड किया तो हमें हाई मिल रहा था, लेकिन अभी कहानी थोड़ी बदल जाएगी। अभी क्या होगा, हमने इसको वन से शो किया, इसको वन से शो किया, तो आपको आउटपुट में क्या मिल रहा था, हाई। लेकिन जब हम बात करें बेसिक मैथमेटिक्स में, तो आपने क्या किया, वन प्लस वन किया तो आपको क्या मिलता है, टू मिलता है। तो यही हमारा एडर सर्किट करना चाहिए, है ना। एडर सर्किट ऐसा नहीं कर सकता कि वन प्लस वन करे और हमें वन ही दे दे। भाई अगर आप बाइनरी में वन वन लेके चल रहे हो तो ठीक है, लेकिन अगर आप बात कर रहे हो मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स में अगर हमने एक और एक जोड़ा तो एक और एक दो होना चाहिए, ना कि एक। तो यही मैथमेटिक्स है। और अभी आप बिल्कुल बेसिक मैथमेटिक्स को फॉलो करो। अब आपने वन प्लस वन किया तो आपको मिलेगा वन जीरो, यानी कि आपका सम तो हुआ है जीरो और वन गया है किसमें, कैरी में। तो यहाँ मैं नोट कर देता हूँ कैरी। तो बाकी सभी जगह कैरी कितना रहा है, जीरो। लेकिन जब आप पहुंच गए, थोड़ा सा लाइन यहाँ से, अब ठीक है, है ना, एकदम सीक्वेंस से लिखे हुए हैं, वन, ये वन वन वन, ठीक है। तो जब आपने जीरो प्लस जीरो किया तो आपको जीरो सम मिल गया, जीरो प्लस वन किया तो आपको सम वन मिल गया और कैरी अभी भी जीरो है। इसी तरह से वन प्लस जीरो किया तो आपको सम तो वन मिल गया, कैरी अब भी जीरो है। लेकिन जैसे ही आपने वन प्लस वन किया तो आपको सम मिला है जीरो और कैरी मिला है वन। अब अगर आपको ये टेबल समझ में नहीं आ रही तो किसी छोटे बच्चे वाला दिमाग यूज करो और उनको यही सिखाया जाता है कि वन प्लस वन में जीरो आपका सम आता है और वन क्या है, कैरी। तो वही चीज यहाँ पे लिखी हुई है। तो ये तो आपका हो गया जो आपको रिक्वायर्ड है उसके बारे में। अब आपको क्या करना है, अब आपको बनाना है सर्किट। देखो इतना हमने डिजिटल पढ़ लिया, इतना डिजिटल पढ़ने का बेनिफिट कुछ भी नहीं होगा अगर आप अपने जो रियल लाइफ सिचुएशंस को सॉल्व ना कर पाओ। तो रियल लाइफ प्रॉब्लम क्या है हमारी कि हमको वन प्लस वन या वन प्लस जीरो, दो, दो बिट्स हैं ए और बी, उनको करना है बेसिकली ऐड। तो कैसे ऐड करेंगे, बहुत सिंपल सा लॉजिक है। अब देखो अगर ध्यान से तो आपको ये दिख रहा है ए बी और ये जो आपका सम लिखा हुआ है, ठीक है, इसको मैंने एस नाम दे दिया। तो ये एक्स जो एस है ये इन दोनों गेट्स पे कैसे डिपेंड कर रहा है, आपको दिख भी रहा है कि जीरो जीरो में जीरो आया है, वन वन में जीरो आया है, वन जीरो और जीरो वन में क्या आ रहा है वन। तो देखो ये इनइक्वालिटी डिटेक्टर, डिटेक्टर की तरह काम कर रहा है। इनइक्वालिटी डिटेक्टर मतलब क्या हुआ, ये एक्चुअल में क्या है, एक्स OR Gate का आउटपुट है, है कि नहीं है। तो अगर ये एक्स OR Gate का आउटपुट है तो आप डायरेक्टली इसका इक्वेशन क्या लिख सकते हो, S equals to A X OR B, कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। सिमिलरली अगर कैरी की बात करूं तो कैरी भी ध्यान से देखोगे तो क्या दिखेगा आपको, यहाँ पे जीरो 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 आ रहा है, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे वन आ रहा है। और अगर आपको याद हो तो ये हमने आपको बोला था कि जो यूनिक वाले आउटपुट्स हैं उनको याद रखो। अगर आप यूनिक आउटपुट्स को याद रखोगे तो आपको क्वेश्चंस करने में बहुत आसानी होगी। तो ये किसका यूनिक वाला है ध्यान से देखोगे अगर तो आपको समझ में आएगा, ये AND Gate के लिए, किसके लिए है, AND Gate के लिए।
यानी कि अगर मैं कैरी को मैं शो करता हूँ तो कैरी जो है हमारा, ये कैरी क्या है, AND Gate, यानी कि ए डॉट बी। तो बेसिकली हम कर तो एडिशन रहे हैं, लेकिन हमारे जो आउटपुट्स में गेट लग रहे हैं वो डिफरेंट है। जब हमें सम निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, ए एक्स और बी, यानी ए बी के साथ में एक्स OR Gate लगाना पड़ेगा। और जब हम कैरी निकाल रहे होंगे तो कैरी के केस में हमें क्या ए डॉट बी करना होगा, ठीक है, तब हमको कैरी मिल जाएगा। अब अगर आप इससे सेटिस्फाइड नहीं हो तो आप इसी इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हो के मैप के थ्रू भी। और अगर आपने पीछे की वीडियो देखी है तो आप आगे की चीज़ समझ पाओगे, अगर आपने नहीं देखी तो यहाँ वीडियो को रोको, पहले पीछे की वीडियो देख के आओ दोनों, जिसमें मैंने आपको के मैप पहले बनाना सिखाया है और के मैप बनाने के बाद उसमें कैसे ग्रुपिंग करते हैं, कैसे नंबरिंग करते हैं, सब कुछ आपको सिखा रखा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, हम इस क्वेश्चन को के मैप से भी करने वाले हैं। तो अभी तो आपको दिख गया सिंपल में कि भाई ये इक्वेशन डायरेक्टली है, लेकिन हम कैसे मान लें कि यही इक्वेशन है, कुछ और भी तो हो सकता था। तो कैसे निकालेंगे, देखो आपके पास दो इक्वेशंस हैं, इनको थोड़ा सा सेपरेट बना लेता हूँ। मेरे पास ए है, बी है और सम है। ये है zero zero one one zero one zero one. सब मेरा यहाँ जीरो आया, यहाँ वन आया, यहाँ वन आया और यहाँ जीरो आया। अब मैं इसका बनाना चाहता हूँ के मैप ताकि मैं इसकी इक्वेशन फाइंड कर सकूँ। तो इसकी इक्वेशन फाइंड करने के मैंने आपको दो तरीके बताए। जब भी आप टू वेरिएबल्स को डील कर रहे हो तो टू वेरिएबल्स को आप के मैप से सॉल्व कर सकते हो, और अगर आप चाहो तो टू वेरिएबल्स को डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। तो देखो क्या करना है, जहां जहां वन आया है, यहाँ वन आया है और यहाँ वन आया है, इसके लिए जब आप फंक्शन लिखोगे तो कुछ नहीं करना, जहां वन है उसकी इक्वेशंस लिखो। कौन कौन सी है, जीरो है, ऊपर लिखते हैं जीरो है, वन है और क्या है, वन है, जीरो है, और इनको आपस में कर देना ऐड। तो जीरो और वन का मतलब क्या होगा, A bar B plus A B bar. Cut तो नहीं हो रहा ना, ठीक है, A bar B plus A B bar. तो ये आपको डायरेक्टली दिख रहा है कि किसकी इक्वेशन है, ये है एक्स OR Gate की। और अगर आपको अभी भी यकीन नहीं आया तो आप इस क्वेश्चन को आप डायरेक्टली सॉल्व भी कर सकते हो के मैप से। अब के मैप से भी कर लेते हैं। देखो क्या करना है हमें, यहाँ यहाँ पे वन है तो कैसे बनेंगे, टू वेरिएबल्स का के मैप क्या होता है, स्क्वायर शेप का बनता है। अब देखो वन की पोजीशन फिल कर लेते हैं, हम एसओपी को फॉलो कर रहे हैं और एसओपी में हम किसको फिल करते हैं, वन को। तो वन हमारा कौन से पोजीशन पे है, ये है जीरो पोजीशन, ये फर्स्ट, ये सेकेंड और ये थर्ड। तो मेरा वन आया है फर्स्ट और सेकेंड, तो ये जीरो होता है, ये वन होता है, ये टू होता है और ये थ्री होता है। तो कहाँ कहाँ पर वन है, फर्स्ट पे और सेकेंड पे, फर्स्ट पे और सेकेंड पे। तो क्या करो, अभी देखो डायगोनल आ गया, डायगोनल में क्या है, पेयर तो बनते नहीं है, तो डायगोनल में पेयर नहीं बनते हैं तो आप क्या करोगे, जस्ट सिंपली इसका इक्वेशन लिखो और इसका, तो ये हमारी क्या चल रहा है, ये ए है और ये बी है, ये जीरो ये वन, ये जीरो ये वन। अब कुछ नहीं करना, इसके लिए जब आप लिखोगे तो क्या बनेगा, इसका इंडेक्स हो गया जीरो वन, क्या हुआ जीरो वन, यानी कि ए बार बी। और इसका जब आप नोट करोगे तो इसका इंडेक्स बन गया है वन जीरो, यानी कि ए बी बार। और जब फंक्शन लिखोगे तो आप इन दोनों को ऐड कर दोगे, यानी कि A bar B plus A B bar, यही आपका फंक्शन बन जाएगा। तो आप यहाँ से भी देख सकते हो कि ये कौन सा गेट है, एक्स OR Gate. अगर आपको अब भी यकीन नहीं आया तो फिर आप अपना देख लो कैसे करना है। तो इसको मैं रफ करता हूँ, ये बस आपको समझाने के लिए था ताकि आपका पीछे का सारा का सारा रिवाइज हो जाए। तो मुझे मिल चुकी हैं इक्वेशंस किसकी, सम की और कैरी की। कैरी के लिए अगर आपको चाहते हो कैरी के लिए भी ड्राइव करूँ तो आप वो भी ड्राइव कर सकते हो, बट क्लियरली दिख रहा है कि AND Gate है, डॉट प्रोडक्ट हो रहा है, कुछ है नहीं, तो उसको हम ड्राइव करने रहे हैं। तो करना क्या है, सबसे पहले बात करते हैं दो वेरिएबल्स। मेरे पास हैं दो वेरिएबल्स, एक है ए और दूसरा है बी। जब मुझे सम निकालना है, ठीक है, तो क्या करना पड़ेगा, मुझे एक्स OR Gate लेना पड़ेगा। तो एक्स OR Gate कैसे लेंगे समझते हैं। देखो ये हमारा ए और बी दो इनपुट हो गए, अगर मैं इसके आगे लगा दूं एक कौन सा गेट, एक्स OR Gate, यही है एक्स OR Gate, तो मेरा यहाँ जो आउटपुट आएगा वो क्या मिलेगा मुझे, यहाँ पे सम मिलेगा। और सम भी कैसा मिलेगा, ए प्लस एक्स और बी। तो ये तो मुझे मिल गया कौन सा, सम। और मुझे क्या निकालना है, कैरी। कैरी मैं इन दोनों ही करता हूँ डॉट प्रोडक्ट। तो मेरे पास एक तो आउटपुट ये है और एक ये, यहाँ से मैंने स्टार को जंप करा दिया और एक इनपुट ये। अब मैं कौन सा गेट लगा दूंगा यहाँ पे, AND Gate. और यहाँ से मुझे क्या मिल जाएगा, यहाँ से मिल जाएगा कैरी। कैरी में क्या मिलता है, ए डॉट बी। अब ध्यान रखना टू इनपुट्स में आपको समझना आसान है, आपको ए और बी दो इनपुट दिए थे, आपको आउटपुट में ए एक्स और बी मिल रहा है, ठीक है। और कैरी में क्या मिल रहा है, ए डॉट बी। ये है इसका सर्किट डायग्राम गेट्स के हेल्प से। अगर आप चाहो तो इसका सिंबल डायग्राम बना सकते हो। सिंबल डायग्राम कुछ ऐसे बनता है, एक स्क्वायर शेप का बॉक्स है और इसमें आपने दो इनपुट दिए हैं ए और बी, ये ए और बी दो इनपुट दिए, और इससे आउटपुट भी आपको क्या मिलेंगे, दो मिलेंगे। कौन कौन से आउटपुट मिलेंगे, एक तो मिलेगा सम और एक मिलेगा कैरी। सम में क्या होगा, सम होगा आपका ए एक्स और बी, यानी कि दो इनपुट जो भी आपने दिए हैं ये आपका हाफ एडर क्या करेगा, उन दोनों का एक्स और दे देगा, और कैरी भी क्या देगा, इन दोनों की दे देगा डॉट प्रोडक्ट। तो ये हाफ एडर का सिंबल डायग्राम है, ये सर्किट डायग्राम है और ये आपकी ट्रुथ टेबल बनके तैयार हो गई है। तो ये पूरा कहानी थी हाफ एडर की। इसके लिए वो क्या क्या रिक्वायरमेंट है, तो एक सेट एग्जाम में ये पूछा गया कि फुल एडर के लिए कितने हाफ एडर लगेंगे। तो आपको जब तक यहाँ की कहानी समझ में नहीं आएगी तब तक आप फुल एडर को नहीं समझ पाओगे। तो ठीक है, यहाँ पे हमने क्या लगाया, एक तो लगाया एक्स OR Gate और एक लगाया है AND Gate, ठीक है, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बनता है हमारा हाफ एडर।
ये ए है, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं और अब बनाते हैं फुल एडर। देखो जो फुल एडर की कहानी है वो काफ़ी हद तक इसके जैसी ही है, बस थोड़ा सा चेंज आएगा। एक काम करते हैं, ट्रूथ टेबल फिर से बना लेते हैं ताकि गलती ना हो, ठीक है। अब हम बनाएंगे फुल एडर सर्किट। तो फुल एडर सर्किट में क्या होगा, जो आपने हाफ एडर पढ़ा है इसमें एक लिमिटेशन है कि जैसे ही आप दो बिट से ऊपर जाओगे तभी सर्किट में आपको आउटपुट नहीं मिल सकता। आप यहाँ पे क्या करोगे, आपको आउटपुट जो चाहिए वो रिक्वायरमेंट नहीं। जैसे मान लो मैं बनाता हूँ थ्री वेरिएबल्स का, यानी कि ए बी और सी, ये मेरे तीन वेरिएबल्स हैं और थोड़ा पास पास लिखते हैं। हाँ, ए बी सी तीन वेरिएबल्स हैं। अभी मुझे क्या करना है, कट हो रहा है क्या, सही, हाँ, तो ये मेरे inputs क्या क्या हो सकते हैं, zero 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 zero, four time zero, क्योंकि थ्री वेरिएबल्स हैं, टू की पावर एन यानी एट मेरे इनपुट टर्म्स बनेंगे। तो एट टर्म्स मैंने फोर टाइम जीरो किया है और फोर टाइम कर दूंगा वन। अभी two times zero and two times one, then after zero one zero one zero one zero one, ठीक है, ओके। तो कुछ ऐसी कहानी है। आप सबसे पहले बात कर लेते हैं सम की। सम में क्या हो रहा होगा, सम में बेसिकली इन तीनों को ऐड करना है। तो आप ध्यान रखोगे बिल्कुल बेसिक मैथमेटिक्स चल रही है, यहाँ पर कुछ भी एक्स्ट्रा आपको दिमाग नहीं लगाना है। जो भी बेसिक मैथमेटिक्स आपने पढ़ा है वही लगाना है। वन प्लस वन टू होगा यानी वन जीरो होगा। तो जीरो प्लस जीरो आपको कोई दिक्कत नहीं है, क्या आएगा, जीरो आएगा। इसके बाद में जीरो प्लस वन करोगे तो आपको वन मिलेगा, वन प्लस जीरो करोगे तो आपको क्या मिलेगा, वन मिलेगा। वन प्लस वन आपको मिलेगा कितना, वन जीरो। तो वन आपका क्या बन जाएगा, कैरी, क्योंकि वन प्लस वन कितना होता है, वन प्लस वन होता है टू। आपको मैंने अभी समझाया था वन प्लस वन कितना होता है, टू। यानी अगर आप बाइनरी में वन प्लस वन करोगे तो उसको हम वन जीरो लिखते हैं, बेस चल रहा है टू, क्योंकि आपने जब डिजिटल में यूज किया है वन प्लस वन को टू किया है, ठीक है। तो इसलिए आपका सम कितना हो जाएगा जीरो और कैरी कितना हो गया वन। सिमिलरली यहाँ पे देखो वन प्लस ये कितना आ जाएगा वन, और यहाँ देखोगे वन प्लस जीरो जब करोगे तो वन आएगा, वन प्लस वन करोगे तो फिर वन जीरो आएगा। इसके बाद यहाँ देखो वन प्लस वन कितना आएगा? वन ज़ीरो, उसमें ज़ीरो ऐड करोगे तो सेम रहेगा, यानी कि वन और zero. And then after last, ये जो लास्ट वाला केस है इसी की वजह से फुल एडर की जरूरत पड़ी, क्योंकि ऊपर तक की जो कहानी चल रही थी उसको आप हाफ एडर से भी काम चला सकते थे, लेकिन यहाँ काम नहीं चलेगा। तो यहाँ क्या होगा कहानी, यहाँ कहानी कुछ ऐसी होगी, जब वन प्लस वन करोगे तो आपको मिलेगा वन ज़ीरो, और वन ज़ीरो में आपने फिर से वन ऐड किया तो आपको मिलेगा वन वन। तो यहाँ पे कहानी बनी है वन वन की। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। वन प्लस वन किया तो आपको मिला है वन ज़ीरो, इस वन ज़ीरो में फिर से आपने ऐड किया है तब आपको मिला है वन वन, यानी सम भी वन है और कैरी भी वन है। तो ये आप सर्किट डायग्राम से फिर से इंप्लीमेंट करोगे, बाकी सभी जगह पे क्या है, ज़ीरो। ठीक है, तो अगर आपको ट्रुथ टेबल समझ में आ गई है तो आप सर्किट डायग्राम भी बना सकते हो। अब जैसे हमने पीछे बता दिया था कि भाई वो तो था एक्स OR Gate, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको इजीली समझ में नहीं आएगा ये है क्या। तो इसको सॉल्व करने के लिए ही आपको के मैप सिखाया गया है। अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हो तो आप के मैप के थ्रू सॉल्व करोगे। कैसे सॉल्व करोगे, शुरू करते हैं। अब इसको के मैप के थ्रू इक्वेशन फाइंड करते हैं कि सम की इक्वेशन क्या आएगी और कैरी की इक्वेशन क्या आएगी। तो हाफ एडर आपको समझ में आ गया, सेम वैसा ही पैटर्न यहाँ भी फॉलो करना है। और जो वहाँ आपने किया डायरेक्टली लिख दिया था कि ए एक्स और बी है और ए डॉट बी है, उसकी जगह पे अब हम फाइंड करेंगे इक्वेशन। सबसे पहले इक्वेशन फाइंड करते हैं सम की। तो अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो एक काम करते हैं, इसके लिए लिखते हैं। जब आप के मैप बनाओगे तो आपके पास वन की पोजीशंस कौन कौन सी इनको देखते हैं। एक तो पोजीशन है ये, एक ये, एक ये और एक ये, टोटल फोर टाइम्स वन आया है। कब कब आया है, कौन कौन सी पोजीशन पे आया उसको देख लेते हैं। Zero position, first, second, third, fourth, fifth, six और ये सेवन। थ्री वेरिएबल्स का है तो सेवन तक जाएगा। वैसे वन कहाँ कहाँ पे आ रखा है इसको देखो। सबसे पहले तो फर्स्ट पे आया है, फिर सेकंड पे आया है, फिर फोर्थ पे आया है और सेवेंथ पे आया है। तो वन, अब बनाओ के मैप। तो के मैप के लिए आपको सबसे पहला स्टेप था बिट पता करना, यानी मैक्सिमम नंबर ऑफ वेरिएबल्स। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ वेरिएबल्स यहाँ आपको पता है तीन है, ठीक है। तो टू की पावर एन का मतलब कितना हुआ, एट बॉक्सेस आपको बनाने हैं। तो मैंने बना दिए एट बॉक्सेस। अब एट बॉक्सेस बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, थ्री वेरिएबल्स का के मैप बन के मेरा तैयार हो गया है। तो ए बी सी, ये है जीरो, ये है one, zero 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 one, one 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 zero. अब क्या करना है, अब वंस को फिल कर दो। वन कहाँ कहाँ पर है, वन एक तो है फर्स्ट पोजीशन पे, यानी कि ये था जीरो वन टू और ये थ्री फोर फाइव सिक्स और सेवन, ठीक है। तो इस तरह की पूरी कहानी थी। अब वंस को फिल कर दो।
तो वन कहाँ पे है? फर्स्ट पे, यानी कि यहाँ पर, और वन कहाँ पे है? सेकेंड पे, यानी कि यहाँ पर, और वन कहाँ पे है? फोर्थ पे, यानी कि यहाँ पर, और वन कहाँ पे है? सेवन, यानी यहाँ पर। और मैंने आपको बताया था कि अगर वन सारे किसमें बढ़े हो, क्रॉस में फिल्ड हो, ठीक है, और हाफ फिल्ड हो, यानी कि जितने आपके बॉक्सेस हैं उसके हाफ वंस हो, ठीक है, और उसके बाद में one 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 half filled है और क्रॉस में फिल्ड है, तो इसमें कोई भी सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल होगा नहीं। तो आपको कुछ नहीं करना है, इन सबके सब पर्टिकुलर इक्वेशंस लिख देनी है। तो इसके लिए इक्वेशन क्या बनेगी? इसके लिए इक्वेशन बनेगी वन जीरो जीरो, यानी कि A B bar C bar. इसके लिए इक्वेशन क्या बनेगी? जीरो जीरो वन, यानी कि ए बार बी बार और ये सी। इसके लिए इक्वेशन क्या बनेगी? वन वन वन, यानी कि क्या बना यहाँ पे? वन वन वन, यानी कि ए बी सी। और लास्ट वाला है आपका कितना? जीरो वन जीरो। इसका मैं इक्वेशन क्या बन जाएगी आपकी? ये बन गई आपकी A bar B C bar, ठीक है। तो ये इक्वेशन बन के आपकी तैयार हो गई है। अब देखो ध्यान से, सी यहाँ भी है, सी यहाँ भी है, ए यहाँ भी है और ए यहाँ भी है। तो हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, और अगर आप चाहो तो उसको डायरेक्टली थोड़ा सा, ये बन गया आपका फंक्शन एफ, ठीक है। अब क्या करना है हमको, तो बस इतना ही है। आप क्या सॉल्व करो थोड़ा सा, तो हमें इक्वेशन इतना बड़ा तो बनाने में दिक्कत होगी, सिंप्लीफाई कर सकते हैं। यहाँ पे सी बार है, यहाँ पे सी बार, एक काम करो यहाँ पे सी बार कॉमन ले लो, तो आपके पास बचेगा, ये ऑलरेडी प्लस में लिखे हुए हैं क्योंकि हमने एस ओ पी फॉलो किया है, A bar B plus A, A bar, ये हो गया ए बी बार और ये ए बार बी, ठीक है। और आपके डॉट में आ जाएगा सी बार कॉमन प्लस इसमें, इसमें देखो क्या होगा, इसमें, इसमें आप सी कॉमन ले लो तो आपके पास बचेगा A bar B bar plus A B. अब जिसको पीछे की नॉलेज है, जिसको मैंने पीछे लेक्चर देखे समझा है, उसको यहाँ पे समझ में आ जाएगा, अदरवाइज आप कहोगे कि मैंने ये लाइन कैसे आगे लिख दी। अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था कि A bar B plus A B bar ये होता है हमारा एक्स OR Gate, और अगर एक्स OR Gate पे मैं नॉट और लगा दूं, यानी इसका लगा दूं क्या बार, तो एक्स और की जगह बन जाता है एक्स नॉर, और एक्स नॉर की इक्वेशन क्या होती है, एक्स नॉर इक्वेशन, एक तो इक्वेशन ये होती है इसका बार, इसके अलावा यही इक्वल भी होता है किसके, A B plus A bar B bar के। जिन्होंने पीछे देखा उनको समझ में आ गया मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, A bar B plus A B bar की जगह पर नोट कर सकता हूँ A bar B plus A B bar और इस कंप्लीट बार को, into C. अब अगर आप काफ़ी स्मार्ट हो तो आपको चमक गया होगा कि यहाँ पर हमारे दो gates का क्या हो रहा है, एक्स और हो रहा है। और नहीं चमका तो एक काम करो, इसको मान लो एक्स, तो ये है X C bar plus X bar C. तो बेसिकली क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है एक्स एक्स और सी, सही है। अब इस एक्स की वैल्यू अगर पुट करना चाहूँ तो क्या वैल्यू है इसकी, ये, और ये वैल्यू है क्या, ये बेसिकली है ए एक्स और बी। तो ये बन गया मेरा ए एक्स और बी और एक्स और सी। तो यही मेरा फाइनल फंक्शन बनके तैयार हो गया है। तो ये फंक्शन किसका है, ये फंक्शन मैंने निकाल लिया है सम का। अब ऐसे ही निकालूंगा मैं कैरी का। अगर आपने के मैप सीखा है पीछे, देखो मैंने आपको जब के मैप पढ़ाया तब भी समझाया था के मैप से डायरेक्ट क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा, लेकिन जब आप इस टाइप का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होगे तो वहां पर के मैप ही यूज करना पड़ेगा और कोई तरीका है नहीं सॉल्व करने का, ठीक है। अगर शॉर्टकट से चाहो तो शॉर्टकट से इक्वेशन लिख सकते हो। के मैप का रूल बस इतना ही होता है कि कैसे आप वंस की इक्वेशन इसमें रिड्यूस कर दो। अब यहाँ पर ये रिड्यूस नहीं हुई, बट कुछ जगह आपको बहुत अच्छे से रेट्स मिलते हैं, डायरेक्टली आपको सॉल्व इक्वेशन मिलती है, इस तरह से सिंप्लीफिकेशन नहीं करना पड़ता, ठीक है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कैरी की। तो जब मैं कैरी का बनाऊंगा तो कैरी भी यहाँ पे कितने हैं, तीन वेरिएबल्स के लिए के मैप बनेगा। तो तीन वेरिएबल्स का के मैप सिमिलर टाइप से बनेगा। अभी देखो यहाँ पे क्या है, zero one zero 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 one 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 और वन जीरो। मेरे वेरिएबल्स कौन से हैं, ए है, बी है और सी है। अब देख लो वन, वन कैरी में कहाँ कहाँ पे आ रखा है। वन आया है कैरी में थर्ड पोजीशन पे, यानी यहाँ पर, और किस में आ रखा है, फिफ्थ पोजीशन पे, और सिक्स्थ पे और सेवन पे। तो फिल कर देते हैं। थर्ड पोजीशन कौन सी होती है, ये होता है zero one two three four five six seven. Third position ये वाली है, ठीक है। और किस पे आ रखा है, फाइव सिक्स सेवन, तो आ गया फाइव सिक्स और सेवन। ये मैंने फिल कर दिया। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे निकालनी है इक्वेशन। तो इक्वेशन के लिए मैं क्या करूंगा, इनका निकाल लूंगा कॉमन। तो देखो एक तो पेयर मेरा यहाँ डायरेक्टली आपको दिख रहा है बन गया होगा, और एक पेयर बनेगा यहाँ से यहाँ, और एक पेयर बनेगा यहाँ से यहाँ। गलती से पूरा तीन का पेयर मत बना देना। मैंने आपको पेयर बनाते टाइम सिखाया भी था कि आप क्या करोगे, मिनिमम नंबर ऑफ पेयर्स बनाओगे लेकिन मैक्सिमम नंबर ऑफ वंस को इंक्लूड करोगे टू की पावर एन के मल्टीपल में। तो यहाँ पे क्या हो गया, तीन पेयर्स मेरे बनके तैयार हो गए। तो आप क्या करोगे, इक्वेशन लिख दो। तो फंक्शन बन गया आपका। अगर मैं इसके लिए लिखता हूं तो क्या होगा, ये इसका इंडेक्स बनेगा। देखो जो वेरिएबल चेंज हो रहा है वो तो खत्म हो जाएगा। कौन सा वेरिएबल चेंज हो रहा है, यहाँ से यहाँ गए, ये तो फिक्स रहा, ये भी फिक्स रहा, जीरो और वन यानी बी वाला वेरिएबल चेंज हो रहा है, यानी कि मेरा वन डैश वन है, यानी कि ए बी बचा, सी खत्म हो, माफ कीजिएगा, ए सी बचा, बी खत्म हो गया। अगर मैं इसके लिए लिखता हूं तो क्या लिखूंगा, यहां से यहां जाने पे कौन सा चेंज हो रहा है, सी वाला चेंज हो रहा है। ए फिक्स है वन और बी फिक्स है, तो ए फिक्स है, बी फिक्स है, सी फिनिश हो गया, तो ए बी यानी कि ये बन गया ए बी। और इसी तरह जब मैं इसके लिखूंगा तो इसकी इक्वेशन क्या बनेगी, यहाँ देखो जीरो और वन, ये ए चेंज हो रहा है तो वन वन फिक्स है, यानी कि डैश कर लिया, यानी ए तो चेंज हो रहा है और वन वन, इसकी इक्वेशन बन जाएगी बी सी, इन तीनों को ऐड कर दो तो A C plus B C plus A B. थोड़ा बेटर फॉर्म में लिख लेते हैं ताकि समझने में आसानी रहे। ये बन जाएगा A B plus B C plus C A, ये फंक्शन बन गया। आप चाहो तो आप डायरेक्टली क्या करो, तीन AND Gate लगा दो इनको directly, A B B C और सी ए को, और आपको आउटपुट मिल जाएगा। और चाहो तो उसको और सिंप्लीफाई कर सकते हो। तो ये पोर्शन मैं खाली छोड़ रहा हूँ क्योंकि मुझे ये पार्ट थोड़ा बाद में और फिर से यूज करना पड़ेगा। यहाँ के लिए इतना ही छोड़ देता हूँ कि A B plus B C plus C A, ये इक्वेशन मुझे मिल गई किसकी, कैरी की। तो फंक्शन है ये किसका, कैरी का, और ये फंक्शन है किसका, सम का। सम में मुझे लगाना है एक्स OR Gate और यहाँ लगाने हैं, पहले लगाने हैं सब में इंडिविजुअली AND Gate और उन सबको OR Gate से ऐड कर देना है। तो बनाते हैं, तो ट्रुथ टेबल को बनाते हैं और यहाँ पर बनाते हैं आपका फुल एडर सर्किट। अगर आपने डायग्राम स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो पीछे वीडियो क्लिक करके स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। चलो तो देखो मेरे पास है तीन वेरिएबल्स, एक है ए, दूसरा है बी और तीसरा है सी। ए, बी और सी। आपके पास तीन इनपुट है ए बी सी और लगाना है क्या, एक्स OR Gate. तो एक्स OR Gate आप एक साथ कंबाइंड भी लगा सकते हो और इंडिविजुअली भी लगा सकते हो। तो करना कुछ नहीं है, आप ए बी और सी को साथ में लेके चलो और बना दो एक्स OR Gate और आपको मिल जाएगा डायरेक्टली आउटपुट में क्या, सम। क्या मिलेगा यहाँ पे, ए एक्स और बी एक्स और सी, कंप्लीट हो जाएगा। अब कैरी के लिए क्या करना है, ए बी बी सी और सी ए करना है। तो A B B C C A कैसे करेंगे, ए बी बी सी और सी ए, यानी एक काम करते हैं, इनको इनपुट है तो नीचे ले लो या फिर दोबारा लिख लो। तो मैं क्या करता हूँ, दोबारा लिख लेता हूँ ताकि समझ में अच्छे से आ जाए। तो मेरे पास है ए बी और बी सी, बी सी और सी ए, इन दोनों पे लगाओ AND Gate, इन दोनों पे भी लगा दो क्या, AND Gate, इन दोनों पे भी लगा दो AND Gate, और इन तीनों को लगा के कर दो कंबाइंड, और लगा दो OR Gate. ये बन गया आपका क्या, कैरी। कैरी में आपको क्या मिल रहा है, A B plus B C plus C A. तो ये आपका फुल एडर सर्किट बनके तैयार हो गया है। आपको यहाँ से सम मिल जाएगा, माफ कीजिएगा यहाँ पर ये बी मिस हो गया, एक्चुअली हाथ और दिमाग में थोड़ा सा मिस कम्युनिकेशन हो जाता है, तो कुछ वर्ड्स मेरे बोलने में और लिखने में मिस हो जाते हैं। तो ए एक्स और बी प्लस एक्स और सी, तो यहाँ से मुझे मिल गया है क्या, सम, और यहाँ से मिल गया है कैरी। ओके, तो ये था आपका फुल एडर सर्किट। आपने यहाँ पे बना दिया एक्स और और तीन AND Gate और OR Gate को यूज करके। ये तो आपने बना दिया सिर्फ और सिर्फ एक्स और एंड और और बना के। फुल एडर सर्किट को हम बना सकते हैं वापस से दो हाफ एडर्स को भी ऐड करके, और यही पूछा गया था कि जो हमारा फुल एडर सर्किट है उसमें कितने हाफ एडर सर्किट रिक्वायर्ड होते हैं। तो उसके लिए आपको पहले हाफ एडर समझना पड़ेगा, फिर फुल एडर समझना पड़ेगा। अब हम मूव करेंगे हाफ एडर से फुल एडर कैसे बनाते हैं। तो इतना स्क्रीनशॉट ले लो और वहां पर हमें थोड़ा इसको और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं full adder circuit using half adder circuit. यही पूरे लेक्चर का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यही आपको समझना है, क्योंकि क्वेश्चन यहीं से पूछा गया कि हमने फुल एडर सर्किट इंप्लीमेंट करने के लिए कितने हाफ एडर सर्किट रिक्वायर्ड होंगे। तो जो पीछे आपने कहानी समझी है उसके बेसिस पे आपको एक चीज़ समझ में आ गई कि आपके पास अगर सम है, क्या है सम, तो थ्री वेरिएबल्स के लिए सम लिखते हैं, वो लिखते हैं ए एक्स और बी एक्स और सी, ठीक है। और कैरी की बात करेंगे बाद में। तो आप देखोगे ध्यान से, ये एक्चुअल में एक हाफ एडर है और इसको इसके साथ में जब मैंने कंबाइन कर दिया तब मुझे दो हाफ एडर से सम मिल गया है फुल एडर का। तो पहले इतना डायग्राम बनाते हैं। मान लो मेरे पास एक ए था, दूसरा था बी, और इन दोनों को मैंने हाफ एडर के इनपुट पर लगा दिया। तो आपको पता है जो मेरा हाफ एडर है वो क्या करता है, मेरे दो आउटपुट देता है। एक तो आउटपुट देता है सम, और सम में मुझे मिलता है ए एक्स और बी, ठीक है। और दूसरा मुझे आउटपुट मिलता है ए डॉट बी, जिसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कैरी। तो कैरी पे क्या मिलता है मुझे, ए डॉट बी। अब ध्यान से देखना, मेरा इतना तो रिक्वायरमेंट आ चुकी है, अगर मैं इस पे एक और एक्स और ऑपरेट करवा दूं तो मुझे मिल जाएगा पूरा कंप्लीट इक्वेशन, यानी एक और मैंने इसके बाद में हाफ एडर लगा दिया, ठीक है। और क्या करना है, ये जो हाफ एडर है मेरा, ये क्या करेगा, ये मुझे आउटपुट देगा यहाँ से सम, और सम में मुझे क्या मिलेगा, सम में मुझे मिल जाएगा ये जिसका इनपुट है, यानी कि दिस टर्म पूरा कंप्लीट ए एक्स और बी, और इस पूरे टर्म का एक्स और हो जाएगा दूसरे इनपुट के साथ। और दूसरा इनपुट मैं यहाँ पे क्या दे देता हूँ, दूसरा इनपुट मैं यहाँ दे देता हूँ एक सी।
ठीक है, तो मुझे यहाँ मिल गया है सम पूरा कंप्लीट, यानी एक रिक्वायरमेंट मेरी हो चुकी है पूरी। अगर आप ध्यान से देखो तो समझ में आ गया होगा, आपने दो हाफ एडर के यूज करके आपको मिल चुका है सम। अब बात कर लेते हैं कैरी की। तो कैरी जो है ये है आपकी equation A B plus B C plus C A. अब जो आपने पीछे जिस तरह से आपने कैरी को अटेन किया था, तीन AND Gate लगाए एंड देन आपने एक OR Gate लगाया, उस तरह से ना करके हम यहाँ थोड़ा स्मार्टली खेलेंगे। अगर मैं इस इनपुट को, कौन सा इनपुट है, ए एक्स और बी, तो इस इनपुट को लेके आता हूँ। अच्छा, यहाँ से आउटपुट में मुझे क्या मिलेगा, यहाँ से मुझे आउटपुट मिल जाएगा सी के साथ में कैरी मिलेगा, यानी कि जो दो इनपुट्स हैं ए एक्स और बी, और इसका डॉट प्रोडक्ट हो जाएगा किसके साथ में, सी के साथ में। यही तो कैरी करता है, कैरी में मुझे मिलता है दोनों इनपुट्स का डॉट प्रोडक्ट। तो यहाँ इस हाफ एडर के दो इनपुट्स हैं, एक तो है ये इनपुट और दूसरा है ये, तो एक इनपुट ये और दूसरा ये, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट। तो ये मुझे मिल जाएगा यहाँ पर आकर के ये। अब इसका जो डॉट प्रोडक्ट है इसको मैं इसके साथ कंबाइन कर देता हूँ, किसको, इसको और इसको। अभी आपको समझ में आएगा मैं इसको कंबाइंड क्यों कर रहा हूँ। तो अगर मैं इसको कंबाइन कर देता हूँ तब मुझे वापस से मिल जाएगा, यानी कि यहाँ पर लाके, ठीक है। अभी मैं इसको क्या करता हूँ, कंबाइन कर देता हूँ और मुझे यहाँ मिलेगा। अब सोचो ये कौन सा गेट है, ये है OR Gate. तो यहाँ मुझे प्लस करना है, किस तरह से प्लस करना है, दिस प्लस दिस, तो कर देते हैं। ये बन गया मेरा ए प्लस बी के साथ में डॉट है और ये है A dot B, A dot B, ठीक है। तो यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई होगी। हमने क्या किया है, ए डॉट बी को इसके आउटपुट, इसका जो कैरी था, यानी ये वाला कैरी और ये वाला कैरी, बेसिकली हमने क्या किया, इस कैरी और इस कैरी को जोड़ दिया है, सिंपल टर्म्स में समझो तो, क्योंकि ये कैरी मेरा ए डॉट बी था और ये वाला कैरी मेरा ये था, इन दोनों को जोड़ दिया तो मुझे फाइनल कैरी मिल जाएगा। तो आप कॉन्सेप्चुअली समझ गए होगे कि हाफ एडर से जो कैरी आया उसको बाद वाले कैरी के साथ ऐड कर दिया, आउटपुट मिल गया। लेकिन क्या ये इक्वेशन और ये इक्वेशन एक जैसी है, इसको आपको पहले समझना पड़ेगा। तो आप जब तक आप ये नहीं मानोगे कि ये दोनों इक्वेशन सेम ही है तब तक आप सेटिस्फाई नहीं होगे। इसीलिए हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशंस में आपस में रिलेशन फाइंड करेंगे, क्या ये दोनों इक्वेशन एक जैसी है या फिर नहीं है। तो इसको सॉल्व करते हैं।
तो देखो क्या करना है, ये जो आपका आउटपुट आ रखा था A B plus B C plus C A, ये आपका सिंप्लीफिकेशन के बाद में आउटपुट है जो आपके के मैप से आपको अचीव हुआ। लेकिन के मैप की एक और प्रॉपर्टी है, अगर आप क्या करो, इसमें जो आपने ग्रुप्स बनाए थे इन ग्रुप्स को इग्नोर कर दो, सिर्फ one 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 total four one है, इनको इंक्लूड करो। कहने का मतलब क्या है, जो मेरी यहाँ टेबल बनी हुई थी जिसमें मैंने कैरी को नोट डाउन किया था कहाँ कहाँ पर वन आया था उसको, यानी कि अगर मैं बात करता हूँ सिग्मा, कवर हो रहा है कैमरे पे, ठीक है, तो सिग्मा कौन कौन से जो मिन टर्म मैंने नोट करी थी कहाँ कहाँ पर वन था, एक तो ये वन था थ्री पर, फाइव पर, सिक्स पर और सेवन पर, ये मेरे वंस की पोजीशन गिवन थी। तो अगर मैं इसको सिंपल अपने शॉर्टकट से सॉल्व करूं तो मुझे क्या मिलेगा, ध्यान से देखना। थ्री का मतलब क्या था, यानी इस वाले वन की बात कर रहा हूं मैं, हाँ इस वाले वन की बात कर रहा हूं मैं, इस वाले वन के लिए है zero one one, zero one one का मतलब क्या बनता है, A bar B C, clear है। फाइव की बात करूं तो ये वाला वन यानी कि वन और जीरो जीरो, यहाँ लिख देते हैं zero one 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 zero one, ये फाइव के लिए हो जाएगा। सिक्स के लिए क्या होगा, वन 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 होगा, और सेवन के लिए क्या होगा, वन वन जीरो होगा, वन वन जीरो होगा। तो इसकी इक्वेशन बनेगी ए बी बार सी, इसकी इक्वेशन बनेगी ए बी सी, और इसकी इक्वेशन बन जाएगी मेरी A B C bar. Cover हो गया पूरा, सही। यहां तक की इक्वेशन बन चुकी है। अब देखो क्या करना है हमें, ये मेरा फंक्शन बन गया है इतना। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक चीज समझ में आएगी, अगर मैं यहाँ से और यहाँ से सी कॉमन ले लूँ, क्या करूँ, सी कॉमन ले लूँ, और यहाँ से यहाँ से ए बी कॉमन लूँ, ये मैंने कॉमन लिया है ए बी, तो यहाँ बनेगा C plus C bar, C plus C bar कितना होता है वन, तो यहाँ बचेगा क्या ए बी, और यहाँ से मैंने जब सी कॉमन लिया है तो यहाँ क्या बचेगा A bar B plus A B bar, ठीक है। तो यहाँ बच गया F equals to A bar B plus A B bar का मतलब क्या है, ए एक्स और बी, और इसके साथ डॉट प्रोडक्ट हो रहा है किसका, सी का, plus A B as it is. अब यही इक्वेशन तो यहाँ नोट किया है मैंने, इसी इक्वेशन को तो मैंने सॉल्व करके लाया है, यानी दोनों कैरीज को जब मैंने ऐड कर दिया तो मुझे जो इक्वेशन मिल रही है वही इक्वेशन एक्चुअल में ये है और वही इक्वेशन मेरी ये है। तो तीनों ही इक्वेशंस क्या है, सेम टू सेम चल रही है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि हमने ये इक्वेशन क्यों नहीं सब्ट्रैक्ट किया था, डायरेक्टली हमें कैरी ये जो इक्वेशन था A B plus B C plus C A, ये एक्चुअल में ये वाली इक्वेशन भी है। तो अगर आप ऐसे सॉल्व करते हो तो आपको ये मिल जाएगा। इससे आपको एक चीज़ और समझ में आती है कि जो हमारा के मैप है इसका आउटपुट यूनिक नहीं होता है। और सेट में ये ऑलरेडी एक जगह पूछा गया कि के मैप जो ट्रू फॉल्स में स्टेटमेंट था कि के मैप का आउटपुट यूनिक होता है, तो के मैप का आउटपुट यूनिक कभी नहीं होता। डिफरेंट स्टूडेंट्स अपने अपने अप्रोच से अलग अलग आंसर निकाल सकते हैं, लेकिन जो फाइनल आपका डिजिटल आउटपुट होगा वो सेम रहता है, उसमें कोई चेंज नहीं आता, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी आपकी फुल एडर की using half adder circuit. Screenshot ले सकते हो, समराइज कर लेते हैं। हमने पहले हाफ एडर सीखा, हाफ एडर से क्या किया, हमने एक एक्सॉर गेट लगाया और एक AND Gate लगाया। उसके बाद हमने फुल एडर सीखा, फुल एडर में हमने उसके बाद सीखा कि हाफ एडर को ऐड करके कैसे फुल एडर अटेन कर सकते हैं। तो ये पूरी कहानी एडर की यहीं पे खत्म होती है। अब हम स्टार्ट करेंगे सबट्रैक्टर सर्किट्स, ठीक है।